सिंधु नदी की लंबाई कितनी है? स्टूडेंट्स आपको प्रत्येक क्वेश्चन के मिलेंगे फाइव सेकंड। किसी का आंसर पता है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ये रहे आपके ऑप्शन अट्ठाईस सौ अस्सी, अट्ठाईस सौ सत्तर, अट्ठाईस सौ साठ, अट्ठाईस सौ पचास। स्टूडेंट्स आपका समय शुरू होता है अब। सिंधु नदी की लंबाई कितनी है? मीटर। स्टूडेंट्स इसका उत्तर ऑप्शन नंबर ए अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर सिंधु नदी की लंबाई है।
कुछ
इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। सिंधु नदी का उद्गम स्थल तिब्बत के मानसरोवर के निकट बोकारू चू नामक ग्लेशियर से निकलती है। सिंधु नदी की सहायक नदियां ब्यास, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज हैं। दोस्तों सिंधु नदी की पांच सहायक नदियां हैं, ब्यास, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सिंधु तथा झेलम नदी के बीच के भाग को किस नाम से जाना जाता है? सिंधु सागर, रचना, हिंद सागर, डी इनमें से कोई नहीं। काफी दफा एग्जाम में पूछा भी गया है। सिंधु तथा झेलम नदी के बीच के भाग को किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर ए सिंधु सागर के नाम से जाना जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। झेलम तथा चिनाब नदी के बीच के भाग को चाच कहा जाता है। चिनाब तथा रावी नदी के बीच के भाग को रचना कहा जाता है। स्टूडेंट्स यही पूछ लेता है एग्जाम में, चिनाब तथा रावी नदी के बीच के भाग को क्या कहा जाता है? तो आपको उत्तर क्या होगा? रचना। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वीडियो को दिल थाम कर देखते हैं। गंगा नदी की लंबाई कितनी है? पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर, पच्चीस सौ तीस किलोमीटर, पच्चीस चालीस।
पच्चीस सौ पैंतीस।
गंगा नदी की लंबाई कितनी है? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर ए पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर गंगा नदी की लंबाई है। गंगा के मैदान का निर्माण गंगा तथा उसकी सहायक नदियों ने मिलकर किया है। ये उत्तर से लेकर पश्चिम बंगाल तक पाया जाता है। गंगा के मैदान को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में। ऊपरी गंगा का मैदान, माध्य निचले गंगा का मैदान।
डी गंगा का मैदान
चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मजूली द्वीप किस राज्य में स्थित है? मजूली द्वीप किस राज्य में स्थित है? केरल, मिजोरम, त्रिपुरा, डी असम। मजूली द्वीप किस राज्य में स्थित है? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर डी असम राज्य में स्थित है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। मजूली द्वीप पर एक लाख सड़सठ हजार जनसंख्या निवास, यही पूछ लेता है किस द्वीप पर एक लाख सड़सठ हजार जनसंख्या निवास करती है, तो आपको उत्तर होगा मजूली द्वीप।
करती
दोस्तों मजूली द्वीप का निर्माण ब्रह्मपुत्र नदी करती है।